दोस्तों फाइनली करिश्मा सिंह के थप्पड़ से बारबी उपाध्याय वाला स्टोरी एंड हो चुका है। हालांकि उनको किसी ने बताया नहीं, शायद ही पाँच मिनट कंप्लीट हुआ था। शो थोड़ा और लंबा चलता, मजा आता। लेकिन इस सबके चक्कर में दोस्तों क्या आपने एक बात नोटिस की? क्या? अरे भाई अवतार कपूर, मैंने पिछले वीडियो में बताया था वो किसी एंगल से विलन तो नहीं लग रहे थे। तो बात अभी आ जाता है लव ट्रायंगल के ऊपर। अभी दोस्तों मैंने ये भी पिछले वीडियो में बताया हुआ है, अगर किसी का एंट्री करवाया जाता है maddam sir में तो प्लानिंग के साथ करवाया जाता है। तो अगर बात की जाए इस केस की जो कि अभी चल रहा था बारबी उपाध्याय वाला, उसमें वो ना ही विलन थे ना ही वो विलन के चाचा लगते थे। तो फिर उनका रोल क्या है, किस लिए करवाया गया उनका एंट्री? तो दोस्तों जहाँ तक मुझे लगता है अवतार कपूर को आप फिर से एक बार maddam sir के आगे आने वाले एपिसोड में देख पाएंगे। सीन कुछ ऐसा हो सकता है दोस्तों, करिश्मा सिंह उनसे मिले और बोले कि उनको ये जॉब नहीं चाहिए, उनको महिला थाना में ही रहना है और पुलिस की नौकरी ही करना है, और शायद अवतार कपूर हमें इसके बाद से फिर से ना दिखे। लेकिन दोस्तों मेन पॉइंट अभी आता है इस वीडियो का। अगर दोस्तों इस सब के बाद भी maddam sir शो में अवतार कपूर को दिखाया जाता है तो आप समझ सकते हैं कि मामला कुछ गड़बड़ है, मामला लव ट्रायंगल का है। लेकिन फिलहाल के लिए दोस्तों अभी कुछ कंफर्म नहीं है। आगे के एपिसोड देखते हुए जब भी मुझे ऐसा कुछ लगेगा तो मैं आपको जरूर बताऊंगा, और अगर बीच में कोई कंफर्म अपडेट मिल जाता है तो वीडियो तो तुरंत ही आ जाएगा। और अगर इस सब के बीच में डीएसपी अनुभव सिंह का भी एंट्री हो जाए तो फिर तो टीआरपी इसके बाद का आप ही सोच लो। वीडियो आ जाएगा कल डीएसपी अनुभव सिंह की शूटिंग को लेकर। तो आप भी अगर हो गए हो आगे आने वाले एपिसोड को देखने के लिए एक्साइटेड तो वीडियो को एक लाइक करके बताना। मिलेंगे एक और वीडियो के साथ, चैनल Bitu Pur को सब्सक्राइब कर लेना। बाय।